अलो आज है 12th मार्च और आज इस उडियो में हम बात कने जा रहे हैं कल्यान जोलर्स के IPO के बारे में देखे कल्यान जोलर्स का IPO आने वाला है और बहुत ही वेल नोन ब्रांड है यह सोने ही में अगर हम देखे तो खास के साउथ हिंडिया में देखे तो बहुत ही बड़ा इनका वर्चस्व है काफी बड़ा इनका नाम है और उतने ही बड़े इनके ब्रांड एम्बिसेटर है बड़े से बड़े बॉलिवड सेलेबरिटीज कल्यान जोलर्स को प्रमोट करते हैं और कल्यान जोलर्स का IPO खुलने भी वाला है तो वीडियो में हम डिसकर्स करेंगे उन सारी चीजों के बारे में ये भी डिसकर्स करेंगे क्या IPO को सब्सक्राइब करना चाहिए कि नहीं और हाल फिलाल में क्या चीज़े हैं जो हमें यहाँ पर समझनी चाहिए तो उन सारी चीजों के बारे में हम यहाँ पर डिसकर्स करेंगे लेगिन उसस पहले अगर आपने अभी तक चैनलको सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज अभी इसे सब्सक्राइब कर लिजे क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियो से recipients जो आपको काफी साद हेल्प करेंगे आज 12 मार्च है 16 मार्च को IPO खुलेगा और 18 मार्च को यह IPO बंद हो जाएगा IPO की जो प्राइस है वो 86 रुपीज तैय की गई 86 तो 87 रुपीज IPO की प्राइस है और एक लॉट में 172 शेर्स वहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे अब यहां पर जैसे ही मैंने कहा कि opening date 16 को है closing date 18 मार्च है allotment जो होगा वो 23 मार्च को होगा और जिनको नहीं मिला होगा उनको 24 मार्च को refund भी मिल जाएगा और जिनको मिला होगा 25 मार्च को उनके dmit account में share credit हो जाएगे और IPO लिस्ट होगा 26 मार्च को तो बहतर चीज़ है अच्छी चीज़ है यहां पर कि कल्यान जूलर्स का IPO आ रहा है और काफी वक्त से इसका इंतजार भी किया जा रहा था कल्यान जूलर्स का तो अगर हम कलियान जूलर्स की बात की तो कलियान जूलर्स इस वन अफ दे इंडियास लार्जेस्ट जूलरी कंपनी है The key business activity of the company is to design, manufacture and sell a variety of gold और और भी करेसा जो जूलरी से उसको बेचना अलग-अलग occasions होते हैं जैसे कि wedding festivals तो वहां पर इनका consumption और भी जादा बढ़ता हो नजर आता है तो अगर हम बात करें तो company की शुरुवात केरला में हुई थी और it has expanded its presence with 107 showrooms located across 21 states and union territories in India तो भाई या बहुत जादा showrooms 107 जितने showrooms हमें कल्यान जोलर्स को देखने को मिल रहे हैं और यहां पर अगर मैं आपको company के बारे में कुछ समझाने की कोशिश करो IPO के बारे में मैं बताने की बात करूँ तो इंडिया में कल्यान जोलर्स इंडिया इस सेट तो लॉंच इस 1175 करोड इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग IPO ए 1175 करोड का 16 मार्श को इनका लॉंच होने वाला है दे कंपनी की जो जैसे कि मैंने कहा कि price range 86-87 रुपिस के आसपास देखने को मिल रही है अब यहां पर अगर हम देखें तो OFS की द्वारा भी कुछ फंड रेजिंग जुडाया जाएगा दे कंपनी प्लान तो रेज 1175 करोड तो यहां पर अगर हम कूरी डिटेल के बारे में अगर हम देखने जाए तो half of the issue is reserved for qualified institutional buyer जबकि 35 प्रतिशत का जो हिस्सा होगा वो retail investors की लोग मतला आप अपर हमागा जैसे लोग ले 35 प्रतिशत का हिस्सा रहने वाला है और 15 प्रतिशत का जो हिस्सा है वो non-institutional bidders के लिए रहने वाला है Axis Capital, City Group, Global Market India, ICSS Securities and SBA Capital Market are the global coordinator and book running leader manager देखे तो manage करने का काम इन सब लोग का दिया गया है तो अच्छी चीज़ है बहतर चीज़ है यहाँ पर क्योंकि अगर हम टाइटन के बारे में देखे तो टाइटन का जो valuation है वो काफी जादा है इसके comparison में लेकिन फिर भी काफी brokerage houses के recommendation के भी सला है Going forward we believe that Kalyan Jewelers would Angel Broking की हम यहाँ पर बात लिए तो Angel Broking की तरफ से यह पताया गया है Going forward we believe that Kalyan Jewelers would perform better on the back of the strong brand numbers of stores in India and internationally Thus we recommend to subscribe rating on this issue So Angel Broking की तरफ से यहाँ पर खरिकदारी की सला दी गई है उसके अलावा अगर हम बात करें कि भाया Kalyan Jewelers की यह website है जो सबसे बड़े brand ambassador Kalyan Jewelers के है वो Amida Bachchan जो इनके brand ambassador है उसके अलावा जया भादोरी बच्चन यह भी कलियान Jewelers की brand ambassador है उसके अलावा कैटरीना कैफ यह भी कलियान Jewelers की brand ambassador है उसके अलावा अगर हम बात करने जाए तो भाई साथ साथ के बहुत नामी गिनामी चेहरे हैं जिसमें प्रभू गनेशन है यह भी काफी बड़ा नाम है साथ में अगर हम देखे तो उसके अलावा नागर जुन इसको किसी introduction की जरूद नहीं है इने साथ के साथ साथ एवन नौड में भी इनके काफी जादा मजबूत पकड़ नजर आती है उसके अलावा श्रीवा राज कुमार ये भी साथ में काफी जादा फेमस है कन्नट एक्टर है ये और इनकी भी काफी बड़ी फैन फॉल्लाइंग है बाकी कि कुछ टीवे एक्टरेस और एक्टरेस जैसे कि मल्यालम सिनेमा की फर्स्ट फीमेल सुपरस्टार है बन्जू वेरियर ये भी एक इनके ही ब्रांड एमसेटर है कई सारे यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे लेकिन शुटवादी दोर में हमेना को कुछ बड़े नाम गिनाए कई बड़े ब्रांड एमसेटर को कल्यान जोलर्स के देखने को मिलते हैं साउथ की बहुत बड़ी कंपनी है यह कल्यान जोलर्स अगर हम सोने की बात करें तो सोने की कीमते ना बढ़ने ही वाली है गठने नहीं वाली है और मुझे लगता है कि जिस price range पर ये share offer हो रहा है 86-87 ये उतना महंगा भी नहीं है definitely हाथो हाथ इसका जो IPO है वो बिकने ही वाला है और मुझे लगता है कि over subscribe ये share बहुत ही आराम से हो जाएगा तो कल्यान जोलर्स में अगर आप IPO को subscribe करना चाहने का आपका मन है तो मेरे हिसाब से आपको पहले दिन नहीं लेकिन दूसरे तीसरे दिन IPO को apply करना चाहिए देखना चाहिए कि कितना IPO subscribe हो रहा है ये मैं हमेशा कहता हूँ कि पहले देखो कि कितना subscribe हो रहा है देखे fundamentally मुझे कल्यान जो इस long time के लिए बहुत ही बैतन लग रहा है बड़ी company है शांदार company है बड़ी market presence है किसी भी ऐसे घोटाले में इनका नाम कभी भी नहीं आया है और काफी clean इनकी image नजर आ रही है यहाँ पर और जिस industry से belong करती है भाई साब वो industry ही दमदार है उसमें अगर हम देखने जाए तो price time के साथ बढ़ने ही वाली है तो कल्यान जोनर्स को लेगा मेरे इस सला हुए कि हाँ अगर आप चाहे तो इस IPO को subscribe कर सकते हैं ज़रूर कर सकते हैं लेकिन जैसे कि मैं हमेशा कहता हूँ कि पहले दिन IPO subscribe करने की बहुत बहुत जल्दबाज ही नहीं करनी चाहे अगर आपको IPO सब्सक्राइब करना है तो आप दूसरे तीसे दिन का वेट करें 15-20 गुना अगर IPO सब्सक्राइब होता है तो definitely आप यहाँ पर सब्सक्रिप्शन कर सकते हैं IPO को सब्सक्राइब कर सकते हैं और long term का नजरिया रखे काफी बहतर कल्यान जूलर्स का IPO खुलने वाला है लेकिन कमपेटिशन भी तगड़ी है इनके साथ कल्यान जूलर्स के साथ एक वर IPO खुल रहे है वो है नजारा टेकनोलोजिस वो राकेज जुन जुन वाला की बैक धराने वाली कंपनी है और दूसरी बात गेमिंग इंडस्ट्रे की ये कंपनी है तो नजर रहेगी कि लोग किसको सब्सक्राइब करते हैं अब IPO की मौसम आ चुकी है IPO की बाहर है पूरे मार्केट में एक के बाद एक नई IPO जा रहे हैं अगर तीन चा गुना सब्सक्राइब हो IPO तो इसको भूल जाए मत सब्सक्राइब करें इसे लिए एटलीस आपको दो-तिन दिन का पहले दिन नहीं दूसरे-तिसरे दिन IPO सब्सक्राइब करना है कि नहीं उसके बारे में डिसिजन लेना चाहिए और डेफिनेटली जब अठारा तारीक को कल्यान जोलर्स के उपर मेरा वीडियो भी आने वाला है कि मैंने इसको सब्सक्राइब किया है कि नहीं उसके बारे में ज़रूर मैं आपको वीडियो बना कर इंफॉर्म भी करूँगा और क्या क्या चीजे है क्या का फैक्टर है जिसको मैं ध्यान में रखने वाला हूँ वो भी मैं आपको बताऊँगा बज़े से पहले आपको ये वीडियो मिलने वाली है तो चैनल को सब्सक्राइब जरु करके रखिएगा मैं इस IPO को सब्सक्राइब करूँगा कि नहीं उसके उपर मैं उस वीडियो में आपको पूरी डीटेल में हम चाटा जरूर करेंगे तो वीडियो को यहीं पेंट करूँगा पसंद आये हो तो प्लीज लाइक करें अगरा पहली बाहर आए तो प्लीज सब्सक्राइब करें और कल्यान ज्वेलर्स के इस IPO के बारे में आप क्या सोचते हैं इस कंपनी के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिक्तरों बता सकते हैं थैंक यू